फिर नितीज सरकार ने तीसरी वार तुगलकी फर्मान जारी की है और मैं कहना चाहता हूं कि जिस तरह से हिंदूओं के छुटियों को सिवरात्री जैसे महापर्ब, जन्मास्ट्मी जैसा महापर्ब, इन छुटियों को काट दिया गया है और ईद बकरीद की छुटी जो मुशलमानों में बढ़ा दी गई है ये साफ जाहिर होता है कि नितीज सरकार बिहार में इसलामिक धर्म के आधार पर काम कर रही है और इसी कारण से अररिया पुर्णिया कटिहार के संगन जैसे जगों पर सुक्रवार को इस कुलों में छुट हो रही है अब तो लगता है कि पूरे बिहार में शुक्रवार को ही इसलामिक छुटी करने की योजना बना रही है ये सरकार अगर हमारे छुटियों को जिस ढंग से काटने का काम किया है अगर नहीं छुटियों को फिर से बहाल किया इसका खाम्याजा नितीज कुमार को आन मुहम्मद लालुजादव और मुहम्मद नितीश कुमार कह लाएंगे